हेलो दोस्तो कैसे हैं आप लोग हमारी आज की कहानी का नाम है ध्यान मा कहा है भावी मा कहा है पुस्पा हापती हुई घर में घुसी और अपनी भावी रस्मी से पूछा क्या हुआ दी दी सब ठीक तो है मा अंदर है वो आराम कर रही है आप यूँ अचानक अचानक क्यों क्या या मेरा घर नहीं है क्या मैं नहीं आ सकती है मैंने ऐसा कब कहा पर आप यू भागती हुई आई इसलिए मैंने पूछा पुस्पा ने कहा मैं मा से फोन पर बात कर रही थी तो मा बार बार छी कर रही थी और उन्होंने बताया कि कल से उन्हें बुखार भी है तो मैं बस मुझसे रुका नहीं गया और मैं उन्हें देखने पुस्पा उनके कमरे में गई, मा आप ठीक तो है, हाँ बेटा मैं ठीक हूँ, मुरदला जी ने धीरे से जवाब दिया, रस्मी की साधी को साथ महीने हुए है, घर में सास मुरदला जी रहती है, घर के थोड़ी दूरी पर ही ननदरूस का परिवार रहते है, मा आपकी आवा को दीदी मैंने तो कल बसदाल बनाई थी, और तो माने ऐसा कुछ नहीं खाया, फिर मा को बुखार कैसे हो गया, दीदी मौसम ही ऐसा चल रहा है, आज कल तो हर घर में सब को बुखार हो ही रहा है, पर भावी अभी कुछ दिन पहले भी मा को बुखार था, और आज फिर से इसका मतलब है कि इनकी सेहत का ध्यान नहीं रखा जा रहा है, आप वक्त पर खाना तो देती है ना, बुरा मत मानियेगा। मैं सब पूछ रही हूँ, मुझे ठीक नहीं लग रहा, मुझे ऐसा लग रहा है, मा का खयाल नहीं रखा जा रहा, मैं समझती हूँ, आपकी नहीं नहीं साधी हुई है, पर मा का खयाल रखना भी तो आपका फर जहना, या आपका ऐसी बाते कर रही हो दीदी, वह मेरी भी मा ह और मैं अपनी तरफ से कोई कमी नहीं आने देती हूँ, आप चाहे मा से भी पूछ लीजिए, वह तो मुझे दिखी रहा है, मा की हालत को देखकर, खेर, आप उनका ध्यान रखेगा, मैं चलती हूँ, साम को जब अंकित घर आये, तो वह भागते हुए अंदर पोचे, क्या तुम्हें बुखार है, पुस्पा ने मुझे बताया, वह आई थी यहां पर, रस्मी तुमने मुझे कुछ नहीं बताया, मा को सुबह से बुखार है, और मुझे कुछ पता भी नहीं है, यह तो अच्छा हुआ, जो पुस्पा ने मुझे बताया, और मैं जल्दी घर आ गय मा को हलका सा वुखार है वा ठीक हो जाएंगी रस्मी ने समझाने की कोशिस की पता नहीं आप दोनों भाई बहन एक छोटी सी बात को इतना बड़ा क्यों बना रहे हैं छोटी सी बात रस्मी तुम कुछ जानती भी हो मा हिवा हमारी मैया दवाई लाया हूं दे दो ताकि वा स कोशिस करती हूं कि आपको कोई परेसानी ना हो फिर भी आपको किसी भी चीजी की जरूरत है तो प्लीज आप मुझे कहिएगा और किसी को नहीं कुछ दिन बीते और एक दिन सुभा मुर्दला जी ने अपनी बहु रस्मी मैं जरा तेरी मौसी के यहां होकर आती हूं उनकी हूं मैं भी तू परेसान मत हो वह दोनों तो ऐसे ही हैं मेरा बेटा और मेरी बेटी तू ऐसी मत बन दरपोंक चलाती हूं मैं भी तू ध्यान रख अपना और थोड़ा आराम कर लियो सुभा से लगी हूई है जी मा ठीक है और असमी रसोई की तरफ चली गई अभी बस पान और उन्हें जल्दी से उठाया वह दर्द से करा रही थी पड़ोसियों की मजद से उन्हें अस्पताल ले गई वहां जाकर उन्हें एडमिट कराया और डर रही थी कि अंकित को कैसे फोन करूं वह तो बिना कुछ सुने ही मुझे डाटना सुरू कर देंगे इसलिए कुछ देर इंतजार करना ही उसे ठीक लगा लेकिन कुछ ही देर में पुस्पा वहां पहुच गई उन्हें तो पता नहीं कहां से हर चीज की खबर लग जाती थी सायद घर के पास में जो रहती थी इसलिए पड़ोसियों ने खबर दे दी होगी भाबी मा की यहालत कर दी है आपन हास्पिटल पहुच गई हैं कहां जा रही थी वा कि उतरी सीड़ों से नीचे मैंने आपको उस दिन भी समझाया था पर मैं ही भूल गई मुझसे ही गलती हो गई आखिर एक बहु सास का खयाल क्यों रखेगी बस अब तो कुछ कहना ही नहीं चाहिए मुझे और थोड़ी ही अपनी सास को धक्का मार दिया हो क्योंकि हर पल उसे यह यहास कर राया जा रहा था कि उसकी गलती की वज़ा से ही आज मुझा जी मन बस यह दूबा कर रही थी कि मुझम जल्दी से ठीक हो जाए कुछ ही देर बाद मुझा जी को हो साया डाक्टर ने बताया कि उनके पैर मे फ्रेक्चर हो गया है बाकी वैसे वा ठीक है और थोड़ी देर में उन्हें घर ले जाया जा सकता है अंकित पुस्पा और रस्मी उन्हें घर ले आये अंकित बिना कुछ सोचे समझे रस्मी को सुनाने लगे अपनी बातों से उन्होंने रस्मी के दिल को खुब चोट पोशा था मैंने ही जिद की थी जाने की और घर बैठे बैठे परेशान हो गई थी मैं इसलिए यहां से थोड़ी देर के लिए निकलना चाहती थी यह तो भगवान को ही कुछ और मंजूर था और मैं दोबारा से यहां पर आ गई पर इसका मतलब या नहीं कि तुम बिना कुछ का इतना खयाल रखती है मेरे एक छीकाने पर तो यहां पर आ जाती है क्या तून का भी इतना ध्यान रखती है तुझे कितना समझाया था मैंने अपनी सास से अलग मत हो तूने अपनी रसोई उनसे अलग कर ली तब तुझे याद नहीं आया कि वह तेरी मा है तू मेरी ने तुझे बता दिया तो तुझे लगा कि रस्मी मेरा ख्याल नहीं रखती अपनी पत्नी पर विश्वास सबसे बड़ी चीज होती है और अगर तू अपनी पत्नी पर विश्वास ही नहीं कर सकता तो कोई फाइदा नहीं है इन सब चीजों का रस्मी ने कहा मा आप कुछ मत कहिए बस आप जल्दी से ठीक हो जाए और मैं यहां से अपने माता पिता के घर चली जाऊंगी मैं यहां रहना ही नहीं चाहती दीदी मुझे बिश्वास ना करें मुझे समझ में आता है क्योंकि वपा मुझे जानती ही कितना है लेकिन मेरे पती ही मुझे पर विश्वास नहीं करते तो मेरे यहां रहने का सवाल ही पैदा नहीं होता नहीं भूह ऐसा मत बोल यह घर तेरा है सिर्फ अंकित का नहीं है तो इस घर को छोड़ कर कहीं नहीं जाएगी मुझे माप कर दो रस्मी मुझे लगा कि हर सास पहू में लड़ाई जगड़े ही होते हैं मैंने यहां जोड मापी मांगने लगा उस समय पुषपा को वहां से चली जाना ही ठीक लगा कुछ दिन बाद पुषपा का अंकित के पास फोन आया भाई मैंने सुना है कि दो तीन दिन के लिए दिल्ली जा रहा है हां पुषपा ठीक सुना है तुमने तो मा मा का ध्यान कौन पाएगी और पुस्पा ने फोन काट दिया आशा करती हूं दोस्तों आपको अमारी कहानी जरूर अच्छी लगी होगी कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सस्क्राइब सेर जरूर करें धन्यवाद